दो दिसंबर 2022 से प्रारंभ होने वाले इग्नू का एग्ज़ाम यानी UG course, PG course, diploma, certificate, जो भी कोर्स में आपका एडमिशन हुआ है, आज से जो एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ रहा है, उन छात्रों के लिए मैं कहना चाहूँगा कि आप अपने आत्मविश्वास के साथ, एक भरोसे के साथ, एक उम्मीद के साथ आप अपना एग्ज़ाम दीजिएगा। काफ़ी मैंने भी सहयोग किया है, हो सकता है थोड़ा सा मेरा भी सहयोग रहा हो आपके एग्ज़ाम के सेंटर तक पहुँचने में। तो आप अपने आत्मविश्वास के साथ अच्छे से लिखने का प्रयास करिएगा ताकि आप एक बेहतर परसेंटेज से पास हो पाए, क्योंकि परसेंटेज का भी काफ़ी महत्व होता है। अच्छा परसेंटेज रहेगा तो काफ़ी देखने में अच्छा रहता है, बताने में अच्छा रहता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपका जो परसेंटेज है वो सत्तर प्लस, अस्सी प्लस बनेगा, ताकि एक बेहतर परिणाम के साथ आप आ सके। मैं छात्रों के लिए यही कहूँगा कि आप एक टाइम मैनेजमेंट ज़रूर अपनाइएगा। एग्ज़ाम प्रारंभ होने के एक घंटा पहले ही आप अपने एग्ज़ाम सेंटर पहुँच जाएगा। जो भी आप नोट्स रखे होंगे उसका एक बार रिवीजन करते रहिएगा। जो महत्वपूर्ण हेडिंग होगी उसको भी रिवीजन करते रहिएगा। हेडिंग जो होता है, महत्वपूर्ण पॉइंट जो होता है, वो एग्ज़ाम में हमेशा याद रखना चाहिए, वही आपके लिखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कोई प्रश्न अगर अधिक संख्या में आ रहा है, शब्दों में आ रहा है, तो उसे बहुत अधिक समय मत दीजिएगा। एक टाइम मैनेजमेंट के साथ ही लिखने का प्रयास करिएगा। ये नहीं कि एक प्रश्न जो है काफ़ी बेहतर तरीके से आ रहा है, आप टाइम देखे नहीं, सात आठ पेज में लिख गए, जिससे कि अन्य क्वेश्चन लिखने का, उसका जवाब लिखने का समय नहीं मिल पाया, तो आपके लिए एक घबराहट होने लगती है। जैसे जैसे समय व्यतीत होता है, एग्ज़ाम देने का समय बीतता है, एक मन में घबराहट होती है, कुछ चीज़ें जो याद रहती है वो भी आदमी भूल जाता है। इसलिए आप टाइम मैनेजमेंट भी ज़रूर अपनाइएगा। आप अपना एडमिट कार्ड, आइडेंटिटी कार्ड, एक वोटर कार्ड या आधार कार्ड जो होता है वो भी लेके जाइएगा। अपना ब्लू पेन, ब्लैक पेन लेके जाइएगा। वाइटनर मार्कर का यूज नहीं होता है, स्मार्ट वॉच नहीं जा सकता है, एक पानी का आप बोतल लेके जा सकते हैं, बैग वगैरह बाहर रखने का एग्ज़ाम सेंटर पर व्यवस्था रहता है। तो इन सभी चीज़ों को देखते हुए आप ज़रूर अपनाइएगा और नोट्स वगैरह जो अपना आपने बनाया होगा या जहाँ से भी जैसे भी आप उसका रिवीजन ज़रूर करते रहिएगा। नोट्स एग्ज़ाम सेंटर तक ले जाइएगा। एग्ज़ाम देने से दस मिनट पहले या पाँच मिनट पहले आप अपने बैग में रख के बैग जमा कर दीजिएगा, लेकिन आप रिवीजन करते रहिएगा महत्वपूर्ण पॉइंट, तो निश्चित तौर पे आप एक बेहतर परसेंटेज से पास हो पाएंगे। और जो भी छात्र सम्मिलित हो रहे हैं उनके ढेर सारी शुभकामनाएं, ताकि आप अच्छे नंबर से पास हो पाएँ, ताकि मुझे भी अच्छा मिले कि एक छात्र जो है सत्तर प्लस, अस्सी प्लस, नब्बे प्लस परसेंटेज के साथ पास हुए हैं।